नैना देवी मंदिर, बिलासपुर, हिमाचल प्रदेश एक ऐसा धार्मिक स्थल है जहां हर साल हजारों श्रद्धालु माता रानी के दर्शन के लिए आते हैं। इस मंदिर का धार्मिक, सांस्कृतिक और एतिहासिक महत्व काफी पुराना और गहरा है। इस वीडियो में हम आपको नैना देवी मंदिर से जुड़ी हर महत्वपून जानकारी देंगे, जिस से आप न केवल इस पवित्र स्थान के बारे में जान पाएंगे, बल्कि यहां यात्रा के दौरान ध्यान में रखने वाली बातों को भी समझ सके। तो चलिए, शुरू करते हैं इस आध्यात्मिक यात्रा को। देवी सती के शरीर के टुकडे करती हैं। जहां जहां देवी के शरीर के अंग गिरे, वहां वहां शक्ति पीट स्थापित हुए। कहा जाता है कि नैना देवी मंदिर उस स्थान पर स्थित है जहां देवी सती की आँखें नयन गिरी थी इसलिए इस स्थान का नाम नैना देवी पड़ा इस मंदिर का मुख्य महत्व यही है कि यह भारत के 51 शक्ति पीठों में से एक है यहां आने वाले श्रधालू मानते हैं कि यहां माता रानी उनकी सभी मनो कामनाय पूरी करती है और हर दुहक हर लेती है नैना देवी मंदिर से जुड़ी एक और पौरानिक कथा है माना जाता है कि एक राक्षस जिसका नाम महिशासुर था उसने भगवान ब्रह्मा से वर्दान प्राप्त कर लिया था कि उसे कोई पुरुष नहीं मार सकता इस वर्दान के बाद महिशासुर ने देवताओं और इंसानों पर अत्याचार करना शुरू कर दिया सभी देवताओं ने मिलकर देवी दुर्गा का अहवान किया और उन्होंने महिशासुर का वद किया लिए इसी ही मान में कमबाज से माता नैना देवी को महिशासुर मर्दनी के रूप में भी पूजा जाता है नैना देवी मंदिर उची पहाड़ियों पर स्थित है जहां से आपको बेहत सुन्दर नजारे देखने को मिलते हैं मंदिर तक पहुँचने के लिए आपको एक सीडियों वाली रास्ते से गुजरना पड़ता है जिसे लेकर भी स्थानिय श्रद्धालूओं में बड़ी आस्था है हालां कि अगर आप सीडियां चड़ने में असमर्थ हैं तो यहां रोपवे की सुविधा भी उपलब्ध है जिससे आप आराम से मंदिर तक पहुँच सकते हैं मंदिर के अंदर माता नैना देवी की एक प्राचीन प्रतिमा स्थापित है जो बेहद मनमोहक है मंदिर के परिसर में एक बड़ी घंटी भी लगी हुई है जिसे भक्त जन दर्शन करने के बाद बजाते हैं मान्यता है कि मंदिर में जो भी सच्चे मन से आता है और माता के दर्शन करता है उसकी सभी इच्छाएं पूरी हो जाती है अगर आप नैना देवी मंदिर की यात्रा की योजना बना रहे हैं तो आपको सबसे पहले बिलासपुर पहुँचना होगा जो हिमाचल प्रदेश का एक प्रमुख जिला है बिलासपुर से नैना देवी की दूरी लगभग सत्तर किलोमीटर है और आप यहां तक बस या टैक्सी से आसानी से पहुँच सकते हैं सबसे नजदी की रेलवे स्टेशन चंडीगढ है जो लगभग सौ किलोमीटर की दूरी पर है इसके अलावा अगर आप हवाई यात्रा करना चाहते हैं तो सबसे नजदी की हवाई अड़ा चंडीगढ हवाई अड़ा है अगर आप अपनी यात्रा को और भी आराम दायक बनाना चाहते हैं तो चंडीगढ या बिलासपुर से नैना देवी तक का सफर करते हुए आप हिमाचल की खूबसूरत पहाड़ियों का आनंद भी ले सकते हैं वैसे तो आप नैना देवी मंदिर साल के किसी भी समय आ सकते हैं लेकिन अगर आप यात्रा का सबसे अच्छा समय जानना चाहते हैं तो मार्च से अक्टूबर के बीच का समय सबसे उपयुक्त माना जाता है खास कर नवरात्री के समय यहां का माहौल पूरी तरह से भक्तिमय हो जाता है और आपको एक अलग ही आध्यात्मिक उर्जा का अनुभव होगा इस दौरान मंदिर में विशेश पूजा और आर्ती का आयोजन किया जाता है जिसमें हिस्सा लेने का अनुभव अविस्मरणिय होता है नैना देवी मंदिर के दर्शन करने के बाद आप आसपास के क्षेत्रों में भी घूमने का प्लान बना सकते हैं मंदिर से कुछ दूरी पर गोबिंद सागर जील है जो एक बहुत ही खुबसूरत पिकनिक स्थल है यहां आप बोटिंग का आनंद भी ले सकते हैं सके अलावा अगर आप इतिहास में रुची रखते हैं तो आप बिलासपुर के पुराने किले और संग्रहालयों का भी दौरा कर सकते हैं अगर आप सीधियां चढ़ने से बचना चाहते हैं तो नैना देवी मंदिर में एक रोपवे सेवा उपलब्ध है जो आपको सीधे मंदिर तक ले जाती है यह रोपवे सेवा ना केवल आपकी यात्रा को आरामदायक बनाती है बलकि आपको पहाड़ों और घाटियों का अध्भुत द्रिश्य भी देखने को मिलता है यह सेवा खासकर व्रिद्धों और बच्चों के लिए बहुत सुविधा जनक है जो पैदल यात्रा करने में कठिनाई महसूस करते हैं जब भी आप नैना देवी की यात्रा पर जाएं तो कुछ बातों का ध्यान रखना बेहत जरूरी है यहां आते समय हलके और आराम दायक कपड़े पहने क्योंकि आपको पहाड़ी रास्तों पर चलना पड़ सकता है साथ ही मंदिर परिसर में सफाई बनाए रखें और किसी भी प्रकार की पॉलिथीन का उप्योग न करें मंदिर में फोटो खींचने और वीडियो बनाने की अनुमती हो सकती है लेकिन इसके लिए पहले से मंदिर प्रशासन से जानकारी ले ले मंदिर में आने से पहले आप एक बार मौसम का पूर्वानुमान जरूर चेक कर ले क्योंकि पहाड़ी इलाकों में मौसम तेजी से बदल सकता है इसके अलावा अगर आप नवरात्री के समय यात्रा कर रहे हैं तो अपने ठहरने की वेवस्था पहले से कर ले क्योंकि इस दौरान यहां काफी भीड रहती है नैना देवी मंदिर में साल भर विभिन्न त्योहार मनाये जाते हैं जिन में नवरात्री सबसे प्रमुक है इस समय पूरे मंदिर को विशेश रूप से सजाया जाता है और माता के भक्त यहां बड़ी संख्या में आते हैं इसके अलावा श्रावण अश्टमी मेले का आयोजन भी यहां होता है जो एक बड़ा आकर्शन होता है इस दौरान यहां विभिन्न सांस्कृतिक कारेक्रमों का भी आयोजन किया जाता है नैना देवी मंदिर के बारे में कहा जाता है कि यहां कई चमतकार होते है कई श्रद्धालूओं का मानना है कि माता नैना देवी ने उनकी कई समस्याओं का समाधान किया है और उनके जीवन में सुक शान्ति लाई है यहां आने वाले भक्त माता के सामने अपनी समस्याओं को रखते है और मान्यता है कि माता उनकी हर समस्या का समाधान करती है मंदिर के पुजारियों और स्थानिय लोगों से कई ऐसे किस्से सुनने को मिलते हैं जो इस मंदिर की चमतकारिक शक्तियों का प्रमार देते हैं नैना देवी मंदिर न केवल एक धार्मिक स्थल है बलकि एक ऐसा स्थान है जहां आपको शान्ती, आत्मिक सुख और आस्था की अद्भुत अनुभूती होती है चाहे आप आध्यात्मिक्ता में रुची रखते हो या बस हिमाचल प्रदेश की प्राकृतिक सुन्दर्ता का आनंद लेना चाहते हो नैना देवी मंदिर की यात्रा आपको कभी नहीं भूलने वाली होगी यहां का वातावरण, मंदिर की पवित्रता और चारों और पहली आध्यात्मिक उर्जा आपको एक अलग ही दुनिया में ले जाती है तो अगर आप कभी हिमाचल प्रदेश की यात्रा पर जाएं तो नैना देवी मंदिर जरूर जाएं और इस दिव्यस्थल के दर्शन करके अपने जीवन में नई सकारात्मक उर्जा का अनुभव करें यह वीडियो आपका नैना देवी मंदिर की यात्रा का मार्क दर्शन करेगा जिससे आपकी यात्रा न केवल आसान होगी बलकि बेहद सुखद और स्मरणिय भी बनेगी